नमस्कार सर।
नमस्कार सर।
सर क्या नाम है आपका?
Bhupendra सिंह मेहता, Bhupendra दास,
सर कहाँ से आए हैं?
गांव जारती, जिला बागेश्वर, उत्तराखंड से।
सर Sant rampal ji maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
परमात्मा Sant rampal ji maharaj की शरण में आने से पहले हिंदू धर्म में जो प्रचलित भक्ति थी वही मैं करता था। ब्रह्मा विष्णु महेश की भक्ति करता था, दुर्गा माता की भक्ति करता था और पूर्णिमा और संक्रांति का सत्यनारायण भगवान की मैं व्रत रखा करता था।
सर देवी देवताओं की भक्ति करने से आपको क्या क्या लाभ हुए?
लाभ तो नहीं, हानि ज़रूर हुई। मेरे हृदय में बहुत ज़्यादा दर्द हुआ करती थी। जब भी मैं चढ़ाई चढ़ता था या कहीं आ, मैदान की ओर भी अगर मैं टहलने भी जाऊं तब भी मुझे बहुत पेन होता था। लेकिन मैंने उसको नोएडा में दिखाया था जब मैं बीएड करता था आसाराम यूनिवर्सिटी से, तो उस दौरान मैंने डॉक्टर को नोएडा में दिखाया था। उन्होंने मुझे काफ़ी इसके बीच में प्रिकॉशन बताए कि कैसे ये चीज़ ठीक हो सकती है। लेकिन वो करने के बाद भी मुझे डॉक्टर लाभ लेने के बाद भी मुझे कोई लाभ नहीं हुआ। और मैं भक्ति इतना करता था कि संक्रांति और पूर्णिमा के सत्यनारायण भगवान की मैं व्रत रखा करता था। और बीच में मैं वैष्णो देवी की यात्रा भी की, लेकिन मुझे कोई भी लाभ वहाँ से भी प्राप्त नहीं हुआ। इस प्रकार से मुझे करता तो था भक्ति, लेकिन लाभ कोई भी प्राप्त नहीं होता था।
सर आपने बताया कि आपको हार्ट पेन था और ये हार्ट पेन आपको कितने साल रहा?
ये हार्ट पेन मेरा 2009 से शुरू हुआ और 2013 तक मेरे लगभग था। जब मैं परमात्मा की शरण में आया उसके बाद ये हार्ट पेन मेरा ठीक हुआ।
आपने बताया कि 2013 में परमात्मा की शरण में आए, आप किस परमात्मा के बारे में यहाँ पर बता रहे हैं?
मैं परमात्मा बंदी छोड़ सदगुरु रामपाल जी महाराज के बारे में बता रहा हूँ, जो कि इसी पृथ्वी पर अभी कबीर परमात्मा के स्वरूप, उन्हीं के अवतार संत रामपाल जी महाराज के चोले के रूप में कबीर साहिब खुद यहाँ पर आए हुए हैं, परमात्मा आए हुए हैं। उनके शरण में आने के बाद मुझे लाभ प्राप्त हुआ कि मेरा आज हृदय दर्द ठीक है।
Sant rampal ji maharaj की जानकारी आपको कहाँ से मिली?
परमात्मा संत रामपाल जी महाराज की जानकारी मुझे ज्ञान गंगा पुस्तक के माध्यम से मिली, जो पुस्तक हमें हल्द्वानी में प्राप्त हुई थी। उसके बाद उस भी हमारे समझ में नहीं आई। उसके बाद हमने सत्संग देखना शुरू किया। लगातार सत्संग 2012 में देखा। 2012 में से लेकर के तेरह तक हम सत्संग देखा करते थे। जब जून 2013 में केदारनाथ हादसा हुआ था तो उस वक्त हमारे गांव में एक शिव पुराण हो, हो रहा था। मैं भी उस शिव पुराण में शामिल था। तो उस वक्त मुझे लगा कि भगवान शिव यदि शक्तिशाली हैं, या हम उस वक्त तो हमें ये भी मालूम नहीं था कि इनकी क्या स्थिति है। मैं ये मानता था कि भगवान शिव ही सर्वशक्तिमान है। फिर वहाँ पर अचानक मेरे मन में ये ख्याल आया कि इतना बड़ा हादसा और वहाँ पर लोग शिवलिंग के ऊपर भी चढ़ रहे हैं, इतनी त्रासदी हो गई है।
ये तो कोई ना कोई ऐसी बात है जो इनसे ऊपर कोई शक्ति है, मुझे ऐसा महसूस हुआ। फिर उसके बाद मैंने ज्ञान गंगा को पुनः फिर देखना शुरू किया, फिर उनको मैंने अपने जो सदग्रंथ हैं उनसे मिलाना शुरू किया, सत्संग लगातार देखा। इस प्रकार से जुलाई 2013 में परमात्मा संत रामपाल जी महाराज के शरण में आ गया।
सर, संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने से आपने बताया कि आपका हृदय का दर्द था, वो ठीक हुआ। उसके अलावा भी कोई आपके साथ अनुभव हुआ? क्योंकि हम संत रामपाल जी महाराज के शिष्यों से मिलते रहते हैं और वो हमें बताते हैं कि उनको बहुत से लाभ तथा अनुभव प्राप्त होते हैं, तो क्या आपके साथ भी अन्य कोई ऐसा अनुभव है?
परमात्मा संत रामपाल जी महाराज जी के शरण में आने के बाद सबसे बड़ा लाभ तो मैं ये मानता हूँ कि मुझे तो हृदय दर्द के साथ आध्यात्मिक लाभ भी हुआ। मुझे अपने मनुष्य जीवन का उद्देश्य प्राप्त चला कि मुझे मनुष्य जीवन किस लिए मिला है, किस उद्देश्य के लिए मिला है। मोक्ष प्राप्ति के लिए मुझे मनुष्य जीवन का उद्देश्य पता चला। ये सबसे बड़ा लाभ मैं मानता हूँ। बाकी शारीरिक लाभ परमात्मा तो हर पल साथ ही रहते हैं, छोटे मोटे लाभ तो होते रहते हैं, लेकिन सबसे बड़ा लाभ मेरा जीवन का जो मानता हूँ, अब मुझे पता लगता है कि मनुष्य जीवन के इस महत्वपूर्ण क्षण को मुझे प्राप्त हुआ कि मुझे मोक्ष के लिए मिला है।
कितने दिनों में संत रामपाल जी की शरण में आने के बाद आपका हृदय का दर्द ठीक हुआ?
परमात्मा बंदी छोड़ सदगुरु रामपाल जी महाराज की शरण में जब मैं जुलाई 2013 में आया था, जब मैं परमात्मा के दर्शनार्थ के लिए लाइन पे लगा था, परमात्मा ने अपना आशीर्वाद स्वरूप जो हस्त्र मेरे सर पे रखा, तो मुझे ऐसा लगा कि मेरे अंदर कोई ऐसी चीज़ है जो भारीपन मेरा हल्का हो रहा है। मुझे उस वक्त तो हृदय दर्द उतना महसूस नहीं हो रहा था, लेकिन बाद में उसके बाद मुझे अभी तक हृदय दर्द महसूस नहीं हुआ। परमात्मा बंदी छोड़ सदगुरु रामपाल जी महाराज की दया से आज मेरा हृदय दर्द ठीक है, जब से मैंने नाम लिया उनसे।
सर, आपने बताया कि आप उत्तराखंड से संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के लिए गए, लेकिन उत्तराखंड तो देवभूमि माना जाता है और यहाँ इतिहास रहा है कि यहाँ पर चार धाम भी हैं, जिसके लिए लाखों लोग दूर दूर से आकर यहाँ पर परिक्रमा करते हैं। तो आपको संत रामपाल जी महाराज की शरण में क्यों जाना पड़ा?
जी, हम हम भी यही मानते थे कि ये चार धाम यहाँ के पवित्र धाम हैं, देवभूमि यहाँ माना जाता है, ये भी हम मानते थे। जब मुझे ये लगा कि मैं इन धामों में से कहीं भी नहीं गया, लेकिन वैष्णो देवी की यात्रा में ज़रूर गया, लेकिन जो लोकल के हमारे स्थानीय देवताओं के जब मानते थे, जैसे महाकाली गंगोली हाट में, तो मैं जब नवोदय विद्यालय में जॉब करता था तो वहाँ वहाँ पर मैं सुबह शाम जाया करता था, लेकिन वहाँ पर इतनी बकरियों की बलि दी जाती थी, तो कहीं ना कहीं मुझे ये लगता था कि जो देवता है वो ऐसा तो नहीं हो सकता कि किसी की बलि ले। तो किसी भी शास्त्र में हम पढ़ते थे, पहले भी मैं गीता का थोड़ा अध्ययन करता था, मुझे कहीं पर भी बलि का उल्लेख नहीं मिला कि बलि प्रथा होती है। लेकिन हमारे उत्तराखंड में जगह जगह पर बलि दी जाती है, जगह जगह पर पत्थरों की पूजा की जाती है। लेकिन जैसे मैंने अनुभव किया, मैं जगह जगह उन मंदिरों पर भी गया, कहीं पर भी मुझे कोई लाभ प्राप्त नहीं हुआ। इस प्रकार से जब मैं संत रामपाल जी महाराज के शरण में गया, जून 2013 में जो केदारनाथ में हादसा हुआ था, तो जो जल प्रलय वहाँ पर आया था, वहाँ पर काफ़ी लोगों की जान गई।
लोगों को, मुझे तो उसी वक्त आभास हो गया था कि यहाँ पर ऐसा कुछ है नहीं जो लोग इतनी दौड़ दौड़ के आ रहे हैं। अगर ऐसा होता तो उन लोगों की जान बचती, बचना चाहिए था उसमें। जो शिवलिंग के ऊपर चढ़ करके अपने जान बचाने की कोशिश की लोगों ने, बहुत बड़ी त्रासदी थी वो, जिस पर लोग अभी भी वहाँ पर क्रेज़ तो है लोगों का, लेकिन मुझे लगता है कि उन लोगों को ज्ञान को समझना चाहिए। कहीं पर भी ये उल्लेख नहीं है कि जैसे उत्तराखंड में बलियाँ दी जाती हैं या यहाँ पर जो लोग इन मंदिरों पर जाते हैं तो उनसे कोई लाभ मिलता है।
जो समाज आज आपको देख रहा है उनको आप क्या संदेश देना चाहते हैं?
मैं संदेश तो क्या संदेश तो परमात्मा दे रहा है, एक प्रार्थना करना चाहता हूँ कि जितने भी हमारे उत्तराखंड के भाई बहन हैं और जो भी मुझे सुन रहे हैं, खासकर मैं उत्तराखंड के उन भाई बहनों से कहना चाहूँगा जो आज भी यहाँ पर अपने को देवभूमि का गौरवशाली मानते हैं, लेकिन ये देवभूमि वास्तव में है नहीं। यहाँ पर पत्थरों की पूजा हर मंदिर में बलि दी जाती है, जो कि शास्त्र विरुद्ध साधना है। मैं उनसे सबसे कहना चाहता हूँ कि परमात्मा बंदी छोड़ सदगुरु रामपाल जी महाराज के शरण में आएँ और मनुष्य जीवन का उद्देश्य समझें और अपना कल्याण कराएं।
संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आ सकते हैं?
संत रामपाल जी महाराज के शरण में आने के लिए या उनसे नाम दान लेने के लिए आज बहुत से चैनलों पर सत्संग चल रहे हैं। उन सत्संगों पर एक पट्टी चलती है, जिन पट्टियों पर नंबर दिए जाते हैं, नंबर फ्लैश होते हैं, उन नंबरों पर फ़ोन करके अपने नज़दीकी नामदान सेंटर का पता कर सकते हैं और बहुत आसान तरीके से अपने नामदान सेंटर के पता करके अपना नाम ले सकते हैं।
धन्यवाद सर।
सच्चाई भी।